Hello, welcome back to my channel Desi chef and vlogs. दोस्तों, आज की recipe है एक स्टार्टर की recipe जिसे बनाना है बहुत ही आसान और जितनी ये आसान recipe है उतना ही ये स्वादिष्ट और लाजवाब बनता है। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। तो आज की recipe का नाम है soyabean lollipop. तो दोस्तों, अगर आप पार्टी या कोई फंक्शन में कोई स्टार्टर बनाने की सोच रहे हों और अपनी कुकिंग स्किल्स दिखाना चाहते हों तो आप ज़रूर इस recipe को ट्राई करिएगा। मैं बहुत ही इजी वे में आपको बताती हूँ कि ये स्टार्टर कैसे बनाना है। तो चलिए आइए बनाते हैं आज की recipe. आज की recipe बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगी लॉलीपॉप को कोटिंग करने के लिए ब्रेड क्रम्स। तो इसे बनाने के लिए देखिए मैं आपको बहुत आसान तरीके से दिखा रही हूँ कि ब्रेड को मिक्सिंग जार में डाल लेना है और इसे दो से तीन बार चला लेना है। तो ये देखिए ये कुछ इस तरह का पिस जाएगा। हो गया हमारा ब्रेड क्रम्स तैयार, जिसमें हम कोटिंग करेंगे। तो देखिए ये कितना इजी था। अब चलिए ब्रेड क्रम्स को एक बाउल में निकाल लेते हैं और अब मैं आपको बताती हूँ कि सोयाबीन के बॉल्स कैसे बनाने हैं। तो इसे बनाने के लिए सोयाबीन को गर्म पानी में डाल के हमें थोड़ी देर ढक के छोड़ देना है। जब सोयाबीन बड़ी फूल जाए तो उसका अच्छी तरह से पानी हम निकाल देंगे निचोड़ के और उसे मिक्सर जार में पीस लेंगे। ये देखिए ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। अब हमें सारे पीसे हुए सोयाबीन को एक मिक्सिंग बाउल में ले लेना है और उसमें सारे कटे हुए प्याज, मिर्ची, अदरक, लहसुन और धनिया पत्ता डाल देंगे। उसके ऊपर से डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी हल्दी, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और ज़रा सा गरम मसाला। तो बस इस सबको डाल के हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हाँ, इसमें बाइंडिंग अच्छे से हो उसके लिए मैंने डाली है एक चम्मच, मतलब एक टेबल स्पून बेसन, और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो हमारा मिक्सचर भी हो गया रेडी। अब हमें एक इसकी स्लरी बनानी है जिसमें हम डिप करके इसे कोट करेंगे। तो उसके लिए क्या करना है, एक चम्मच ले लेना है कॉर्नफ्लोर और एक चम्मच लेना है मैदा और दोनों में पानी डाल के कुछ इस तरह का बैटर हमें तैयार कर लेना है। दोनों हाथों में थोड़ा तेल लगा लेंगे और इस मिक्सचर का अच्छे से एक छोटा सा बॉल का शेप देंगे, स्लरी में डिप करेंगे और उसके तुरंत बाद ही ब्रेड क्रम्स पे अच्छे से हर तरफ से कोटिंग करके और हल्के हाथों से हमें इसे थोड़ा दबाना है ताकि ये ब्रेड क्रम्स इसमें चिपक जाए, नहीं तो ये क्या होगा, तलते समय निकल आएँगे तेल में। तो ये देखिए, मैंने एक एक करके सारे बॉल्स बना दिए हैं और अब मैं इसे तल रही हूँ। और एक चीज़ का ध्यान रखें, जब हम इसे तलेंगे तो फ्लेम को हमें मीडियम टू लो पे रखना है ताकि ये अच्छी तरह से अंदर से भी पक जाए। नहीं तो क्या होगा, ये ऊपर से तो गोल्डन ब्राउन हो जाएँगे और अंदर से रह जाएँगे कच्चे। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए, धीमी आंच पे ये अच्छे से आप पकाएँगे तो अंदर तक पक जाएँगे। ये देखिए, इस तरह का हम टूथपिक लेंगे और सारे बॉल्स में एक एक टूथपिक लगा देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें सर्व करने पे भी आसानी होगी। तो है ना ये स्टार्टर की एकदम इजी सी recipe. तो आप भी इसी तरीके से बनाइए सोयाबीन के बॉल्स। और ये देखिए, लॉलीपॉप स्टाइल स्टार्टर है तैयार। और सर्व करने के लिए इसके साथ मैंने बनाई है धनिया की चटनी। और आप चाहें तो टोमेटो सॉस के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। भाई जिसे जो पसंद उसके साथ इसका एंजॉय ले। और ये देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, ये अंदर से भी कितनी अच्छी तरह से पक गया है। तो आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं और पहली बार देख रहे हैं तो जाते जाते ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। तब तक के लिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.